केलांचल टाइम्स हर खबर बर हमारी नज़र कोड़ांचल पेल शूर्ण राइन्पूर के बीच खेला गया जिस फाइनल मुकाबले में नारायन्पूर की टीम ने टॉस जीत कर पहले बल्ले वाजी करने का फैसला लिया और अपने विपकशी टीम के छेत रचन करने के लिए अमंत्रित किया। पहले बल्लेवाजी करते हुए नारायनपूर की टीम ने निर्धारित आठ ओवर में 6 विकेट खोकर सततर रन बनाएं और अपने प्रतिद्विती टीम सन्राइज हॉस्पिचल गोड़ा को 78 रनों का लक्ष दिया लक्ष का पीछा करने उतरी सन्राइज गोड़ा की टीम ने निर्धारि 6 ओवर में 3 गेंद, दो विकेट खोकर सीरीज अपने नाम कर लिया, इस तरह से सन्राइज गोड़ा की टीम ने जीत दर्श कर लिया वहीं समापन समारों के मुख्यतीती के रूप में महा गमा पस्चिमी जीला परिसद, नगमा आरा इवं मुख्या मुस्ताक एहमद पहुचे और बारी-बारी से खिलाडियों को संबोधित करते वे कहा कि खेल से आपसी भाईचारा इवं आपस में प्रेम भी बढ़ता है अस्प्रतियोगिता में जो भी टीमों ने हार का सामना किया, वह निरास नहों आगे और अधिक महनत करते रहें भले आप मैदान में पराजित हुए हैं, लेकिन दर्शकों का दल्स जीत लिया है उन्होंने आयोजन समीती की भी तारीफ की, वहीं प्रत्थम पुरुसकार के रूप में विजेता सन्राइज हॉस्पिचल गुड़ा टीम को विजेता कप के साथ 10,000 रुपे नगद जीला परिसद नगमा आरा के हाथों से दिया गया वहीं विजेता टीम नारायन पुर को 8,000 रुपे परिसा पंचायत मुख्या मुस्ताक एहमत के हाथों से दिया गया इस प्रत्योगीता में कमेंट्री की भूमे आशीफ एकबाल, अबुलेस इरम, अफ्ताव वाटसन, असलम, इरसात निभा रहे थे जहां सभी के द्वारा अलग-अलग अंदाज में कमेट्री कर लोगों को खूम लुभा रहे थे अपस्थित थे आपने इसमाय आपने विटे के नमभेशन करते हैं मैं यहां खेल को देखें आए पर दशा लगा यहां खेल को खेल के बाव्माव से खेडा और आगे इसे नाजावाना से कहूंगा के आपने जोभी आपने इसकाम को अंजाम जिया है तो बहुत फितार ने के केलांचों टाइश हर खबर बर हमारी नजर